Hello and welcome to sixth episode of neck pain relief series. I am Dr. Varun Wasil और आज हम इस video में बात करेंगे x ray of cervical spine के बारे में। जी हाँ, आज मैं आपको बताऊंगा how to read x ray of cervical spine और ये video हर फिजियोथेरेपिस्ट और हर पेशेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें मैं आपको बेसिक x ray देखना सिखाऊंगा जो हर पेशेंट को पता होना चाहिए और हर फिजियोथेरेपिस्ट को पता होना चाहिए, क्योंकि रेडियोलॉजिस्ट तो अपनी रिपोर्ट बना देता है, पर कई बार जब पेशेंट हमें क्वेश्चन करता है तो हमें पता होना चाहिए कि कौन सी चीज़ कहाँ पड़ी है और इसका हमारा क्या सिग्निफिकेंस है, कैसे उसको पेशेंट के जो प्रॉब्लम है उसके साथ कैसे रिलेट होती है। तो इसी तरह से मैंने नी पेन रिलीफ सीरीज़ में नी पेन का x ray बताया था आपको, नी का x ray, और साथ ही साथ मैंने आपको बैक की एमआरआई और x ray दोनों बताए थे। उसका अगर आपने video नहीं देखा तो वो भी जाके आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा। पर आज हम इस video में बात करेंगे x ray of cervical spine. उसमें आपको कंप्लीट पता लग जाएगा जितना हमें नॉर्मली पेशेंट को समझाने के लिए चाहिए होता है, x ray कितना देखना है वो आपको इस video में पता लग जाएगा। तो इस video को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो ये है अब हमारा Cervical Spine का x ray. इसके दो व्यूज़ हैं, ये वाला व्यू है एपी व्यू और ये वाला व्यू है लेटरल व्यू। हम इसके हमेशा दो व्यूज़ ही ज़्यादा करवाते हैं, एपी व्यू और लेटरल व्यू। और लेटरल व्यू में हमें सबसे ज़्यादा क्लियरेंस होती है कि क्या क्या हमारी चीज़ें कहाँ कहाँ पड़ी हैं। अब मैं आपको एक एक करके बताऊंगा कौन कौन सी चीज़ इसमें होती है। सबसे पहले ये देख लेते हैं कि Cervical Spine इंक्लूड्स या उसमें सेवन वर्टिब्रा होते हैं, सी वन से लेके सी सेवन तक। और साथ ही साथ हमारा जो सी वन वर्टिब्रा होता है उसका नाम होता है एटलस और सी टू वर्टिब्रा का नाम होता है एक्सिस। अब एटलस को हम सी वन बोलते हैं। इसमें एक और ज़रूरी बात ध्यान रखने वाली ये है कि जो एटलस होता है यानी कि सी वन होता है, उसमें ना ही वर्टिब्रल बॉडी होती है और ना ही हमारी स्पाइनस प्रोसेस होता है। उसमें एक होती है पोस्टीरियर आर्च जो कि आपको इस टाइम यहाँ पे दिख रही है। अब बात आती है कि काउंटिंग करें कैसे, शुरू कैसे करें, क्योंकि ये भी हमारा जो दिख रहा है लगता तो ऐसा ही है। अब इसमें देखो ये क्या करते हैं, या जो वर्टिब्रल बॉडी जो है वो सी टू वर्टिब्रा की है वहाँ से शुरू होती है। तो जहाँ से आपको क्लियरली वर्टिब्रल बॉडी दिख रही है उसको सी टू बोलते हैं, वहीं से नंबरिंग शुरू करते हैं। C two, C three, four, five, six, seven, ये सेवन वर्टिब्रा तक, ये थोड़ा सा कम दिखाई दे रहा है पर सेवन वर्टिब्रा तक आपको क्लियरली दिख रहा है। और जो सी वन वर्टिब्रा है जिसको हम एटलस बोलते हैं, उसका ये जो आपको दिख रहा है ये स्पाइनस प्रोसेस नहीं है, इसको आपने कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि मैंने आपको बताया था इसमें स्पाइनस प्रोसेस होता नहीं, तो ये इसको हम कहते हैं पोस्टीरियर आर्च। ये सी वन वर्टिब्रा की पोस्टीरियर आर्च है, इसको कभी ये स्पाइनस प्रोसेस नहीं समझना।
और ये होता है हमारा एटलांटो ऑक्सीपिटल जॉइंट। अब एटलस बोलते हैं और इसको ऑक्सीपुट बोलते हैं, तो इसलिए इसको बोलते हैं एटलांटो ऑक्सीपिटल जॉइंट, जो कि यहाँ पे होता है। और इसी तरह से सी वन और सी टू जो होता है उसको हम बोलते हैं एटलांटो एक्सियल जॉइंट, क्योंकि एक्सिस है। एटलस और एक्सिस जो जॉइंट बनाएगा उसको हम एटलांटो एक्सियल जॉइंट बोलेंगे। तो इस तरह से हमें ये देखना पड़ता है। तो हम आपको बता दिए ये C one two three four five six seven, ये सी सी सेवन ये वर्टिब्राज हो गए। और ये जो आपको ब्लैक पोर्शन दिख रहा है ये हो रहा है ट्रैकिया, जहाँ पे एयर दिख रही है आपको, इसको हम ट्रैकिया बोलते हैं। और अब अब चलते हैं स्पाइनस प्रोसेस। इसमें स्पाइनस प्रोसेस होता नहीं सी वन में, पोस्टीरियर आर्च होती है, तो ये स्पाइनस प्रोसेस है C two three four five six seven, ये सेवन स्पाइनस प्रोसेस आपको दिख रहे हैं। अब इसमें क्या देखना है हमने, सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या होता है, सबसे पहले तो हमने देखना है डिस्क स्पेस। ये जो खाली जगह होती है C two C three, C three C four, C four C five, C five C six, C six C seven और सी वन सेवन टी वन। तो ये हमारी जो खाली स्पेस आपको यहाँ पे इस जगह पे दिख रही है उनको हम बोलते हैं इंटरवर्टिब्रल डिस्क। यहाँ से ही हमें पता लगता है, क्योंकि कई बार क्या होता है, ये तो वैसे नॉर्मल हमारा एक्सरे है, क्योंकि इसमें हमारा सिर्फ स्ट्रेटनिंग है। आपको मैं साफ साफ बता देता हूँ कि इसमें सिर्फ स्ट्रेटनिंग ऑफ Cervical Spine है और ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। और ये हमारा जो हमारा डिस्क स्पेस होता है, यहीं से हमें पता लगता है कि अगर पेशेंट को स्लिप डिस्क भी हो सकता है, क्योंकि इसकी जो स्पेस होती है जब ये हमारी नॉर्मल नहीं होती, थोड़ा सा ये अब देखिए हर जगह पे आपको नॉर्मल स्पेस दिख रही है, एक यूनिफॉर्म स्पेस है। अब कई बार ये यूनिफॉर्म ना होके कहीं पे कहीं पे जगह जगह पे आके सी फाइव सी सिक्स या सी सिक्स सी सेवन पे मोस्टली होता है, वहाँ पे हमारी जो स्पेस होती है, यही वाली जो स्पेस होती है वो कम होना शुरू हो जाती है, जिसमें हमें पता लगता है कि डिस्क प्रोलैप्स भी हो सकता है, डीजनरेशन भी हो सकता है, स्पॉन्डिलोसिस भी हो सकता है। सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस एक कंप्लीट टर्म आपको पता लगती है कि हमें बोली जाती है। अब सबसे ज़रूरी बात क्या है, इसको कहते हैं हमारा पेडिकल। ये जो चीज़ है इसको पेडिकल बोलते हैं, इसको लेमिना बोलते हैं यहाँ पे। और ये हमारा हो गया सुपीरियर आर्टिकुलर प्रोसेस और ये हो गया इंफीरियर आर्टिकुलर प्रोसेस। ये भाई बहुत ज़रूरी चीज़ देखने वाली होती है। और पीछे वाला तो आपको पता ही है स्पाइनस प्रोसेस होता है। तो ये हमारी कुछ चीज़ें हैं जो हमें ध्यान रखनी होती हैं, जो हमने Cervical Spine का जब एक्सरे देखना है तो हमें पता लग जाए कि ये चीज़ों का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है ना। एपी व्यू की तरफ, अब एपी व्यू में हमें क्या देखना है, सबसे पहले तो ये देखिए यहाँ पे होता है एक डेंस होता है, इसको हम ओडोंटॉइड प्रोसेस भी बोलते हैं, जो आपको मैंने बताया था कि हमारा जो सी वन वर्टिब्रा होता है जिसको एटलस बोलते हैं वो इस तरह रिंग की तरह होता है, और जो सी टू वर्टिब्रा होता है जो एक्सिस होता है वो इस तरह से उसका जो डेंस इस तरह से उसके बीच में से निकलता है, जो रोटेशन के काम आता है कई बार। तो इस तरह से डेंस और ओडोंटॉइड प्रोसेस इस तरह से चोंच निकली होती है एक्सिस वर्टिब्रा की, वो यहाँ पे हमें आके दिखती है। और ये फिर से आपको दिखा दिखाई दे रही है, ये वर्टिब्रल बॉडीज़ हैं, और ये है स्पाइनस प्रोसेस, ये वाले जो दिख रहे हैं आपको स्पाइनस प्रोसेस हैं, और ये दिख रहा है आपको ट्रांसवर्स प्रोसेस, और ये हमारी दिख रही है फर्स्ट रिब, यहाँ पे हमारी रिब पीछे से हमारी दिखाई दे रही है। और साथ ही साथ ये होता है हमारा डिस्क स्पेस तो आपको दिख गया, और ये होता है हमारा इस वर्टिब्रा का सुपीरियर फेसेट, ये होता है इन्फीरियर फेसेट, यानी कि आर्टिकुलर प्रोसेस, ये इन्फीरियर आर्टिकुलर प्रोसेस। तो ये चीज़ें भी हमें देखनी पड़ती हैं। और पीछे से हमें आ, इतना सिर्फ इत, इतनी चीज़ें दिखती हैं, जबकि मैंने आपको पहले बताया था कि जो हमारा लेटरल व्यू होता है उसमें हमें ज़्यादा चीज़ें देखनी होती है। अब हम देखते हैं कि हमारा जो रिलेशन है पेशेंट के साथ या उसकी प्रॉब्लम के साथ, वो हमें कैसे कैसे दिखता है इसमें से। सबसे पहले तो हमने देखनी होती है आर्च। ये जो आर्च दिखाई दे रही है, आपको पता है कि जो Cervical Spine होती है उसमें लोडोटिक कर्व होता है। तो ये जो कर्व हो रहा है, ये हमारा जो कर्व है ये बिल्कुल ऑलमोस्ट स्ट्रेट है। तो इसका मतलब पेशेंट को कई बार स्पाज्म भी हो चुका है और उसका जो पोस्चर है वो ख़राब है। इसकी वजह से अन अनइवन जगह पे उसको स्ट्रेस पड़ता होगा, जिसकी वजह से उसको पेन भी हो सकता है। तो इस तरह से जब हमारा देखते हैं कि हम जो स्पेस है, ये वाली जो डिस्क डिस्क स्पेस है, ये जब कम हो जाती है तो हो सकता है कि पेशेंट को टिंगलिंग सेंसेशन जाती हो आर्म में, या पेन जाती हो, रेडिएटिंग पेन होती हो, क्योंकि उसको स्पॉन्डिलोसिस यानी कि एज रिलेटेड चेंजेस शुरू हो गई या डिस्क प्रोलैप्स की वजह से कोई ना कोई नर्व प्रेस हो रही है, जिसकी वजह से उसको न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स आ रहे हैं अपनी स्पाइन Cervical Spine की वजह से आर्म में सिम्टम्स आ रहे हैं। तो ये भी चीज़ हमें देखनी पड़ती है, क्योंकि जो आर्च होती है अगर इसकी ये अनइवन रहती है, मान लीजिए अब ये स्ट्रेटनिंग है, तो इसमें जितना जितना प्रेशर है जिस जिस जगह पे पड़ना चाहिए था वो उस जगह पे ना पड़ के बाकी मसल्स पे हम कंपनसेटरी पेन भी शुरू हो जाता है। तो ये सबसे बड़ा कारण होता है। अब कईयों को हेडेक होता है, तो ये जो atlanto axial joint sorry atlanto occipital atlanto occipital joint जो होता है, अब इसकी वजह से जब हमें यहाँ पे प्रॉब्लम आती है तो पेशेंट को हेडेक भी हो सकता है, क्योंकि ये जो C one C two vertebra होते हैं इसकी प्रॉब्लम की वजह से ही हमारा जो ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, इसकी प्रॉब्लम जो हेडेक होती है, हेडेक की प्रॉब्लम या कोई भी पेशेंट को जब Cervical Spine होती है एक पर्टिकुलर लेवल पे एक पर्टिकुलर neck pain होती है, तो उसको इसी जॉइंट से इसी जगह से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो हमें इसकी मोबिलाइजेशन भी कई बार करनी पड़ती है, तो इसलिए हमें इन चीज़ों का ध्यान ज़्यादा रखना पड़ता है। अब डीजनरेशन की एक और बात देखिए, अब यहाँ पे देखो आपको वर्टिब्रल बॉडी के बिल्कुल मार्जिन परफेक्ट दिख रहे हैं। अब जब डीजनरेशन होती है, स्पॉन्डिलोसिस होता है, तो क्या होता है, ये जो मार्जिन होते हैं इस तरह से यहाँ पे लिपिंग शुरू हो जाती है। आपको आपको कई कई बार मैं आपको x ray x ray में दिखाऊंगा, इस तरह से ये लिपिंग शुरू हो जाती है, जिसमें हमें पता लगता है कि अनइवन जगह पे फ्रिक्शन हो रही है, वर्टिब्रा टू वर्टिब्रा फ्रिक्शन शुरू हो गई है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम ज़्यादा आ रही है पेशेंट को। और वो क्यों आ रही है, क्योंकि उसके मसल में स्टेबिलिटी नहीं है। तो इस तरह से हमने स्टेबिलिटी भी लेके आनी है मसल्स में। और जो कई बार क्या होता है, कुछ मसल्स टाइट हो जाते हैं, कुछ मसल लूज़ हो जाते हैं, जिसकी वजह से अनइवन रहती है हमारी Cervical Spine, क्योंकि सबसे ज़्यादा मोबिलिटी हमारी Cervical Spine में ही होती है। हमने बहुत सारी चीज़ें करनी होती है अपने पोस्चर को लेके भी, तो इस तरह से हमें इस चीज़ का भी ध्यान रखना पड़ता है कि जब जब इस चीज़ की जगह पे हमें प्रॉब्लम आती है तो हमें उसका देखना पड़ेगा कि हमें कहाँ कहाँ से मसल स्ट्रेंथनिंग करनी है और कहाँ कहाँ से मसल स्ट्रेचिंग करनी है। तो ये थी बेसिक चीज़ें जो हमें Cervical Spine x ray में देखनी चाहिए और पेशेंट के साथ रिलेट करके उसका डायग्नोज करना चाहिए। सब फिजियोथेरेपिस्ट को और सब पेशेंट्स को ये हल्का फुल्का x ray देखने आना चाहिए।
पर हमारा जो रेडियोलॉजिस्ट है वो प्रॉपर उसका डॉक्टर रेडियोलॉजिस्ट है जो पूरी रिपोर्ट बनाता है, क्योंकि उससे ज़्यादा अच्छा एक्सरे कोई नहीं देख सकता क्योंकि वो उसका फील्ड है। तो इसलिए हमें जितना भी हमें एक्सरे चाहिए, मैंने इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो आपको बता दी। इसको भी देखिए, बैक का एक्सरे भी देखिए, एमआरआई भी देखिए और नी का एक्सरे भी देखना ज़रूर देखिए, सीखिए। आपको मैं इसका लिंक से आपको मैंने पहले ही बोला डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ पे जाके इसको ज़रूर देखिए, क्योंकि इतनी नॉलेज हमें होनी ज़रूरी होती है, इससे हमें पता लगता है कि हम अवेयर भी हैं और हमें अपनी प्रॉब्लम के बारे में भी पता है। जब प्रॉब्लम के बारे में पता होगा तो हमें ये भी पता होगा कि हम इसको ठीक कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम सब पे शेयर कीजिए, ताकि लोगों को भी पता लगे कि हम लोगों को भी काफ़ी नॉलेज होती है इसके बारे में, एक्सरे हम भी देख सकते हैं। और साथ ही साथ हमारा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इसका एक भी वीडियो मिस करने वाला बिल्कुल नहीं है। Have a nice day, take care of yourself.